इस वीडियो में हम reference frame के बरें बाश करेंगे तो क्या है ये reference frame देखिए जब हम bodies का motion study करते हैं तो हम उन bodies को जहां से भी observe करते हैं जिस जगें से observe करते हैं उस जगें को ही हम क्या बोल देते हैं reference frame example के लिए मा लीजिए यहां पे खड़ा कोई person माल ये जमीन पे ही खड़ा यहां से ये किसी block को observe करता है तो इसे इस block की position को position क्या है ये क्या करेगा ये वेक्ती ये आदमी ये person अपने साथ एक coordinate system जुडा हुआ assume करेगा एक्चलिन अपने साथ नहीं ये जहां खड़ा है जिस ground पे खड़ा है ये माल लेगा कि वहां से तो ये एक्स वाइड एक्सिस का system जुडा हुआ हुआ है वहां पे है तो इस coordinate system के respect में माल लीजिए इस block के coordinates आते हैं एक्स कोमा वाई कोमा साथ ओके ये जो एक्स वाइड एक्सिस का system है इसी को हम क्या वो लिंगे रहे है अगर ये एक्स वाइड एक्सिस का system जिसके रिस्पेक्ट में हैं हम इनी bodies का motion study कर रहे हैं अगर ये एक्स वाइड एक्सिस का system अगर rest में हो या ये अगर move करें तो constant velocity से move करें तब तो हम इस reference frame को बोल देते हैं और अगर ये एक्स वाइड एक्सिस का system accelerated motion में हो तब हम इसकी मदद से दूसरी bodies को observe करें तब हम इस reference frame को बोल देंगे non-inertial reference frame ओकी लेगर इतनी बात आईए इन दोनों बातों को detail में discuss करते हैं तो अभी हमने देखें कि reference frame दो तावे करते हैं कौन बहुन से first one is inertial और दूसरा non-inertial inertial reference frame यह नाम उस reference frame को दिया गया है जो या तो rest में हो या move करें तो constant velocity से move करें कि velocity constant में चाहिए इस reference frame में newton slow apply किये जा सकते हैं कोई दिक्त नहीं आती है आपको newton slow apply करते वक्त इस frame में non-inertial reference frame यह क्या होता है देखिए वो reference frame जो move तो करे लेकिन वो accelerated motion में हो तब हम ऐसे reference frame को क्या बोलते हैं non-inertial reference frame इस reference frame से अगर आप दूसरी bodies को observe करें तो आपको bodies आपको इसमें दिक्त आती हैं कि हम डिसकस करते हैं और अगर इस inertial frame से देखते हुए आप newton slow apply करना चाहते हैं तो आपको एक नकली force एक 50 ट्यस force का सहारा रहना पड़ता है यह सब बाते हैं यह डिसकस करते हैं आज यह सब सब्सक्राइब इनर्शियल reference frame की बात करते हैं तो देखिए महां लिजे आप किसी vehicle को observe करते हैं किसी गाड़ी को आप observe करते हैं जया आपके सामने रॉड रॉड पर से कोई गाड़ी दुगाती हो जानी है आप यह रोर के किनारे के खड़ेगे माँले इसको देख रहे हैं अब यहां से-से देख रहे हैं माँल्य यह गाड़ी जो बूब नहीं कर रहा है मूँव करी नहीं दिया माहा लिजे इसके विलासिटी है जियो और आप जहां खड़े हैं वो ग्राउंड वो ग्राउंड भी इस गाड़ी के रिस्पेक्टर मूँव नहीं कर रहा या यह यूं कह लीजिए आप जहां कर है उस जो कोड़िनेट सिस्टम अटेच्ट रहे वो मूव नहीं कर अटा तो आप इस गाड़ी को जब देखेंगे तो आप पाएगे कि गाड़ी का distance ना आपसे increase हो रहा हे ना आपसे decrease हो रहा है आप क्या देखेंगे कि गाड़ी किसमे है? rest में. आपके respect में गाड़ी किसमे है? rest में तो आपके माइन में क्या अगर आपने Newton's first law पढ़ा है तो आप तो यही कहेंगे कि no force is acting on the card यही कहेंगे आप यही कहेंगे किस काड़ी पर कोई force नहीं लग रहा पर आपिल कुछ सही कह रहे हैं इस case में आप इसके उपर Newton's laws apply कर सकते हो Newton law यही तो कहता है first law कहता है कि if a body is at rest then it will remain at rest and if it is moving with constant velocity then it will remain in that constant velocity it will continue to be moving with that constant velocity in the absence of any external force और यही तो आप देख पा रहे हो इस पे कोई external force नहीं लग रहा तभी तो आप इसको rest में देख पा रहे हो okay आप यह एक वर case देख करते हैं माली जेख की बार आप खुदी इस गाड़ी के उपर कड़े हैं और यहां स्ट्टक के किनारे कोई पेड़ है आप इसे observe कर रहे हैं गाड़ी माली जेख की बार constant velocity से move कर रही है तो actual में जब आप इस गाड़ी पे खड़े हैं तो आप इस गाड़ी से इस पेड़ को देख रहे हो तो वही x y z axis का system जो पहले ground पे था वो अब इस गाड़ी के साथ attached माना जाएगा जब आप इस पेड़ को देखेंगे क्योंकि आपकी गाड़ी constant velocity से move हो रही है तो अगर right hand side में आपकी गाड़ी जा रही हो तो आपको यह पेड़ left hand side में उसी constant velocity से move होता हो नजर आएगा क्योंकि यह पीछे जूटता जाएगा अब अगर आप इस पेड़ को देखें तो आपको mind में क्या आएगा आप अब भी यही कहेंगे कि no force is acting on this tree ऐसा आप क्यों कह रहे हो क्योंकि आप यह देख पा रहे हो कि पेड़ आप से दूर तो जा रहा है लेकिन उसमें कोई acceleration नहीं है उसकी velocity कैसी है constant और आप में तो Newton's first law में यही पढ़ा है कि अगर कोई body constant velocity से move हो रही हो इटमीज उस पे कोई force नहीं लग रहा है आप बिल्कुछ सही बोल रहे है आप कुछ गलत नहीं कह रहे है अभी तक आपका जो frame of reference है वो कैसा है inertial reference frame क्योंकि उसमें law of inertia आप apply कर पा रहे हो आप भी कुछ सही कह रहे हैं ground पे खड़ा हुआ आदमी भी कोई यही बात कहेगा वो भी यही कहेगा कि इस पेड़ पे कोई force act नहीं कर रहा उसे क्योंकि इस पेड़ किसमें नजर आएगा rest में तो वो गएगा कि इस पे कोई force नहीं लग रहा है वैसे यह person कैसे reference frame से इस पेड़ को देख रहा है यह भी inertial reference frame से देख रहा है और आप भी inertial reference frame से देख रहे हो तो दोनों speed के बारे में बिल्कुल सई conclusion नहीं काल रहे हो आप दोनों ही क्या कह रहे हो इस पे कोई force act नहीं कर रहा है यह कह रहा है कि यह rest में है इसलिए कोई force नहीं लग रहा है आप कह रहे हो कि यह constant velocity से move कर रहा है इसलिए इस पे कोई force नहीं लग रहा है तो अब तक कोई दिक्कत नहीं, आप अराम से Newton's laws of motion in situations पे apply कर पा रहे हो, कब जब आप other bodies को कहां से देख रहे हो, inertial reference frame से, अब आए बात करते हैं non inertial reference frame की, महा लिजिए, अब आप जिस गाड़ी पे हैं, महा लिजिए आप किसी गाड़ी पे बैठे हैं, लेकिन अपकी बार क्या है, कि आपकी जो गाड़ी है न, वो accelerated motion में आप, अपकी बार आपकी गाड़ी की velocity, मान लिजिए time के साथ 100 entries होती जा रही है, तो अपकी बार आपकी body के साथ जो coordinate system attached है, उसे में क्या नाम दोंगा, non inertial difference, क्या नाम देंगे जिए? non inertial difference, क्यों अभी बात करते हैं, माल यही फिर से कोई build सड़के किनारे खड़ा है, जिसे आप अपनी स्कार से अभी देख वा रहे हैं, ठीक है? sorry, अब क्योंकि आपकी गाड़ी accelerated motion है, तो आप इस पेड़ से दूर तो जाएंगे, और यह पेड़ आप से दूर होता हूँ आपको feel होगा, लेकिन अपकी बार यह आपको accelerated motion में नजर आएगा, आपको ऐसा लगेगा, कि जैसे जो गाड़ी की, जो आपकी गाड़ी की acceleration है, यह यूँ कह लीजिए, आपके साथ जो reference frame attached है, जिसे अब हम non-inertial reference frame कहने वाले हैं, आपको ऐसा लगेगा, जैसे कि आपके इस reference frame वाली ही acceleration यह पेड़ feel कर रहा है, तो आप पाएंगे कि पेड़ accelerated motion में है, फिर तो आ में क्या हना चाहिए, आप क्या सोचोगे, इस पेड़ के बारे में, आप तो यह कहोगे ना, कि कोई ना कोई force तो जरूर लग रहा है इसके उपर, तब ही तो यह accelerated motion में है, ओके, तो आपने इस पेड़ को एक non-inertial reference frame से देखा, एक ऐसे reference frame से देखा, जो कुछ acceleration से move कर रहा था, तो आपने इस body के बारे में, इस पेड़ के बारे में, जो actual में rest में है, उसके बारे में क्या conclusion निकाला आपने, यही ना, कि इस पे कोई force लग रहा है, है ना, आप बिल्कुल सही बहुत रहा है, आपको तो ऐसा लगेगा, क्योंकि आपको इसमें acceleration feel होगी, नजर आएगी, तो आप तो यही कहोगे कि इस पे कोई force लग रहा है, लेकिन इसी पेड़ को कोई बंदा, inertial reference frame से देखे, जमीन पे खड़े होगा के देखे, तो वो तो कहेग दो खेगा कि नहीं जी, इस पे कोई force ने लग रहा है, तो होता क्या है, जब हम बाडीज को नॉनveltal reference frame से observe करते हैं, तो हमें उन बॉडी पर एक फोर्स लगता हुआ फील होता है वैसे एक्चल में उस बॉडी पर कोई फोर्स नहीं लग रहा है तो इस नकली फोर्स को इस आभासी फोर्स को इस 50-T-S फोर्स को हम बोलते हैं जूडो फोर्स फोर्स इस फोर्स का मैगनिटूड कितना होता है देखिए फोर्स का मैगनिटूड होता है फोर्स का सेम फोर्मूला भी मास into acceleration Newton second log according M into A अब यहां पे M क्या है M देखिए उस बॉडी का मास है जिस पे आप फोर्स find out करना चाहते हो और A, A आपके उसी non-inertial reference frame की acceleration है बट यह जूडो force जो है इसके साथ आपको एक minus का sign लगाना पड़ेगा, minus का sign क्यों? क्योंकि आपको उस body पर force opposite direction में feel होता है, अगर आपकी गाड़ी right hand side भी जा रही है तो आपको force left hand side में feel होता है इसलिए आप A के साथ में negative sign लगा देता हूँ, यह negative sign direction को indicate कर रहा है, ठीक है जी? तो अगर आप non-inertial reference frame से कुछ bodies को observe कर रहे हो और आप उन पर newton's laws of motion apply करना चाहते हो तो आपको उन bodies पर एक नकली force, एक TTS force assume करना पड़ेगा, मान के चलना पड़ेगा, तब ही आप उन bodies का motion study कर पा होगे इस force को हम क्या बोलते है, pseudo force और इसकी value किसके equal होती है, इस pseudo force is equal to minus MA here minus sign indicates the direction, which direction, this negative sign indicates that the direction of this pseudo force is opposite to the direction of your non-inertial reference frame, okay आइए कुछ और examples देख करके इस topic को और clear करते हैं, आइए pseudo force को समझने के लिए एक और example लेते हैं मालेजिए आपके पास, आप अपने हाथ में मालेजिए अपनी हे कोई book लेते हैं इस book के उपर आप अपना कोई pen ड़ग दिए ठीक है, या pencil ड़ग दिए अब एक काम करिए, इसे अपने दौना हाथों से पकड़ करके, बिल्कुल horizontal रखिए और किसी एक direction में जोर से move करवाईए, ऐसा करके actual में आप इस copy को accelerate करवा रहे हैं या यूं कह दीजिए, यह जो pen है, यह एक ऐसे reference frame में रखा है, जो accelerate हो रहा है मतलब यह reference frame non-inertial बन लिया जैसे ही आप इस book को right hand side accelerated करवाएंगे, move करवाएंगे आप अपने आपों से साफ साफ देख पाएंगे कि यह pen left hand side move करेगा लेकिन क्या आपने इस pen पे कोई force लगाया है, नहीं, आपका जवाब होगा नहीं लेकिन फिर भी यह pen एक force experience करेगा वैसे ground के respect में देखा जाए, तो इस पे कोई force न देख रहा अगर आप इस copy के नीचे जस्ट एक vertical line किसी तरह ड्रॉक कर पाएं जो ground को touch कर रही हो, और मालीजी यह point x आपको मिलता है तो pen जिस point पे था न, copy को accelerate करवाने से पहले तो फिर इसलिए हो रहा है क्योंकि actual में speak को जो copy है, यह जो book है यह pen के नीचे साथ की तरफ move कर रही है, तो अगर हम इस non-inertial frame से इस pen को observe करें, तब हमें लगता है कि pen के कोई force लग रहा है यह पीछे की तरफ move कर रहा है तो इस force की value किसके एकल होती है, अब यह अभी जैस थोड़ी के पहले करें बताया कि इस force की value होती है, mass of the body, वो body जो non-inertial frame में रखी है multiplied by negative of acceleration of non-inertial reference frame यह आपका zood of course, force का formula save रहेगा as equals to m a, लेकिन m किसका आएगा, उस body का mass जो कहां रखी है, non-inertial reference frame में और यह minus a क्या है, यहाँ minus sign direction को indicate कर रहा है और a उस non-inertial reference frame की acceleration है, I hope आपको यह topic समझ आया होगा अगर आपको इस topics related कोई भी doubt हो, तो please comment में मुझे बताइए, thank you very much